उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक बड़ा हादसा हुआ है। यहां हजरतगंज इलाके में एक दीवार गिरने से नौ लोगों की मौत हो चुकी है। बताया जा रहा है कि यह मकान की दीवार थी। इस घटना में दो बच्चों की भी मौत हो गई है। घटना की सूचना मिलने के बाद सी एम योगी ने मृतकों के परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की है। साथ ही मृतकों के परिजनों को चार लाख रुपए की राहत राशि देने का भी निर्देश दे दिया गया है। दिल्ली में शराब घोटाले मामले को लेकर ई डी की टीम ने बड़ी कार्रवाई की है। ई डी ने छह राज्यों में चालीस ठिकानों पर छापे मारे हैं। बेंगलुरु, हैदराबाद, नोनोल, चेन्नई समेत चालीस से ज्यादा लोकेशन पर छापेमारी की जा रही है। दिल्ली एन सी आर, पंजाब, हरियाणा और यू पी में भी तलाशी चल रही है। बताया जा रहा है कि ई डी ने दिल्ली की नई एक्साइज पॉलिसी में कथित अनियमितताओं से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग मामले की जांच को लेकर करीब चालीस ठिकानों पर छापे मारे हैं। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने गुरुवार को यह दावा किया कि दिल्ली नगर निगम राजधानी में सोलह नए लैंडफिल साइट बनाने जा रही है। उप मुख्यमंत्री ने आरोप लगाया कि जहां दुनिया भर में कूड़े का प्रबंधन किया जा रहा है, वहीं दिल्ली में बी जे पी शासित एम सी डी कूड़े को खत्म करने की बजाय नए कूड़े के पहाड़ बना रही है। हालांकि उप मुख्यमंत्री के इन आरोपों का दिल्ली नगर निगम ने खंडन किया है। योग गुरु बाबा रामदेव शुक्रवार को दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। इसमें वो पतंजलि के खिलाफ चल रहे षड्यंत्र का पर्दाफाश करेंगे। इसके साथ ही वो आजादी के शताब्दी वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक पतंजलि के स्वर्णिम योगदान का खाका भी बताएंगे। यह प्रेस कॉन्फ्रेंस दोपहर बारह बजे दिल्ली के कॉन्ट्रीब्यूशन क्लब में आयोजित की जाएगी। इसमें वो योग, आयुर्वेद, भारतीय शिक्षा एवं चिकित्सा की फिर से प्रतिष्ठा दिलाने के आंदोलन पर चर्चा करेंगे। कंपनी के बयान के मुताबिक बाबा रामदेव अगले कुछ सालों में अपनी कंपनियों के आने वाले पांच I P O के बारे में भी जानकारी देंगे। टेनिस जगत के बेताज बादशाह स्विट्जरलैंड के महान खिलाड़ी रोजर फेडरर ने टेनिस से संन्यास का ऐलान कर दिया है। उन्होंने आज अपने रिटायरमेंट की घोषणा अपने ट्विटर हैंडल से की है। बीस ग्रैंड स्लैम पर अपना कब्जा जमाने वाले रोजर फेडरर पिछले कुछ सालों से लगातार चोट से जूझ रहे थे। इस कारण उन्हें कई बार सर्जरी भी करानी पड़ी। रोजर अपनी चोट और सर्जरी के कारण पिछले कुछ सालों से कोर्ट पर अपना पुराना जलवा नहीं दिखा पा रहे थे। इस बीच रोजर ने अपने संन्यास की घोषणा कर दी है। रोजर ने संन्यास लेते हुए कहा है कि लंदन में ए पी टी इवेंट के लोअर कप उनका आखिरी टूर्नामेंट होगा।